हेलो दोस्तों, welcome back to our channel the cricket trader. देखिए, एक सीरीज चल रही है साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया की, जिसमें से क्लीन स्वीप दे दिया टी ट्वेंटी में ऑस्ट्रेलिया ने साउथ अफ्रीका को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले देता हूँ डिस्क्लेमर। इस गेम में दोस्तों आपके पैसों का जोखिम होता है और इसकी आपको लत लग सकती है, तो कृपया जिम्मेवारी से और अपने रिस्क पे इसका यूज करें या इसको ना खेलें तो सबसे बेटर है। अब देखो, सीरीज पे प्लेयर्स की बात करने से पहले आपको बता देता हूँ, एक तो क्विंटन डिकॉक ने अपना ऑल सॉरी रिटायरमेंट अनाउंस किया, ठीक है, और तीन जीरो से हराना इनको इतना आसान नहीं था, लेकिन सबसे नो डाउट टीम इतनी ज़बरदस्त है अफ्रीका की और हमेशा होती है और हमेशा मेरे को पसंद रहती है, लेकिन सबसे मोटी समस्या इन टीम्स में यही है अफ्रीका और पाकिस्तान में कि यहाँ माफिया और पॉलिटिक्स का काफ़ी इन्वॉल्वमेंट होता है, तो फिक्सिंग से ये टीम हमेशा मारी जाती है, वरना ये हमेशा पीछे इसी वजह से रहती है, वरना कभी भी टीम में कोई कमी नहीं होती। और अफ्रीका को अफ्रीका में हराना तो देखो इम्पॉसिबल होता है नेक्स्ट टू, और उनके फर्स्ट बॉलर जो उनकी पिच पे बॉलिंग करते हैं, शायद वर्ल्ड में कहीं उतनी अच्छी बॉलिंग नहीं हो पाती। बात करते हैं देखिए देखो ओडीआई स्क्वाड की, तो स्क्वाड के बारे में आप सबको ज़्यादातर पता है। कप्तान टी ट्वेंटी में तो मार्करम था, शायद ओडीआई में इनका बमुआ होता है, तो ओडीआई में अच्छी कैप्टनसी करता है, ये टी ट्वेंटी का प्लेयर नहीं है, ओडीआई में थोड़ा बहुत ठीक खेल लेता है। प्लेयर्स देखो नो डाउट अच्छे हैं, लेकिन सबसे मेन बात ये है कि तीन जीरो से ये हार के आए हैं, तो उसका मतलब ये नहीं है कि ये टीम ख़राब है या ये आगे भी ऐसा ही ख़राब प्रदर्शन करेगी। देखिए पाँच वनडे की सीरीज़ है, पहले प्रेडिक्शन रख रख देता हूँ, अफ्रीका सीरीज विन होगी और चार एक से विन होगी ये सीरीज, ऑलमोस्ट इनको क्लीन स्वीप के लगभग दे दे, दे देगी, ठीक है। बात करें अगर टीम्स की, तो टीम पिछली वीडियो में वैसे कवर कर रखी है मैंने, लेकिन आप इनके बॉलर उठा लो, सभी बॉलर अच्छे हैं। मंगाला न्यू है, वैसे थोड़ा एक्सपीरियंस कम है इंटरनेशनल में, लेकिन लास्ट में आपको बैटिंग भी करके दे देगा। रबाडा आ गया है, ठीक है, अभी इतना फॉर्म में नहीं है, लेकिन वर्ल्ड का टॉप बॉलर है। ये दो स्पिनर देख लो आप, फास्टर देख लो या इनके ऑलराउंडर देख लो, किसी में कहीं कमी नहीं है। Miller, Stubbs, Klaasen, Rassie, de Kock, Henriques, ये आप एक बार प्लेयर देखो, किसी भी टी ट्वेंटी स्क्वाड में इन प्लेयर को हराना बहुत मुश्किल है। लेकिन चलो तीन जीरो से हार के आए, कोई बात नहीं है, वनडे में इनकी आप बैटिंग और इनकी परफॉर्मेंस देखना, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में आपको पहले ही बोला, बोला था टी ट्वेंटी में ऑस्ट्रेलिया जीत जाएगी। साथ में न्यूजीलैंड और इंग्लैंड का प्रिडिक्शन किया था मैंने दो दो का, वो भी इस वजह से किया था क्योंकि वो चार मैच की सीरीज़ थी, वरना अगर पाँच मैच की सीरीज़ होती तो न्यूजीलैंड हंड्रेड एंड वन percent आपको वो वहाँ विन होती दिखाई देती, ठीक है। न्यूजीलैंड को हो सकता है दो मैच सीधे निकाल दिए तो आपको लग रहा हो इतनी अच्छी टीम नहीं थी, शायद वो नहीं होती सीरीज विन, लेकिन वो जब पूरे मैच होते तो आपको पता लग जाता।
चलिए ऑस्ट्रेलिया की बात कर लेते हैं टीम्स की। तो डेविड वार्नर, इनका कैप्टन कौन है अभी मेरे को ध्यान नहीं है, देखो ओडीआई में। और मिचेल मार्श था इनका टी ट्वेंटी में, अभी शायद ओडीआई में चेंज वगैरह भी कर सकते हैं। टीम में भी कोई ज़्यादा चेंज नहीं है, एलेक्स कैरी आ चुके हैं, डेविड वार्नर आ चुके हैं आपके, ठीक है। स्टोइनिस भी शायद नहीं थे पहले, ग्रीन भी नहीं थे। तो टीम में देखो कोई कमी इसमें अभी भी नहीं है, लेकिन सबसे कमी एक ही है कि ये सभी हिटर हैं और ये टी ट्वेंटी की स्क्वाड है। अब पचास ओवर का गेम है, अगर आप मार के चलो खेलो, इंटेंट अच्छा होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं कोलेप्स का डर रहता है हमेशा हिटर जो टीम रहती है उसमें। और फिर अफ्रीका की पिच और अफ्रीका की बॉलिंग, तो देखो कहीं ना कहीं बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया के नाक में दम कर देंगे आप अफ्रीका वाले। और अफ्रीका में हमेशा प्रॉब्लम यही रहती है, देखो फिक्सिंग की वजह से वो मारी जाती है, वरना टीम ए वन रहती है हमेशा। और अब भी टीम में कोई कमी नहीं है, जैकपॉट तैयारी रखें इस सीरीज में दो, ये अभी मेरे को लिख के दे रहा हूँ मैं, अगर ये जैकपॉट दो इस सीरीज में ना हो तो मेरे पास मैसेज ज़रूर करना, कमेंट ज़रूर करना यूट्यूब पे। और चलिए ठीक है, आपको डिफेंड करती मिलेगी अफ्रीका एक ऐसा मैच जो अनएक्सपेक्टेड होगा, आठ दस पैसे से ऑस्ट्रेलिया को डिफेंड कर लेगी वो कोलेप्स करके, ठीक है। और तो दोस्तों क्या बताना है, अभी आप यूट्यूब पे देख रहे हो मेरा वीडियो, टेले, Telegram channel का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, और ज्वाइन हो जाइए अच्छे अच्छे ऐसे मैचेस के लिए, और जो भी आपको नॉलेजेबल वीडियो चाहिए वो सभी यूट्यूब पे हैं। ये मैं मेरी एक थिंकिंग रख रहा हूँ, देखो सीधी बता रहा हूँ, अफ्रीका मेरे को सीरीज विन होना पसंद है, तो उस हिसाब से आप अपनी, लेकिन देखो मैच में असली जो प्रेडिक्शन होती है ना वो लाइव मैच में होती है, रेट के अकॉर्डिंगली कि किस रेट में कहाँ। कई बार क्या होता है अपना मैच फेल चला जाता है लेकिन अपने को प्रॉफिट हो जाता है, कई बार ऐसा होता है अपना मैच भी सही निकल जाता है लेकिन प्रॉफिट नहीं निकाल पाते। तो ये सब लाइव मैच में और टेलीग्राम पे ही पॉसिबल हो सकता है। देखो वहाँ पे लाइव क्या फिक्सिंग होगी क्या नहीं होगी वो ना खुद एक अपना डिसीजन बंदा लाइव मैच में ही लेगा। और आपको देता हूँ इसमें बढ़िया जैकपॉट, बढ़िया काम करेंगे इस सीरीज में। अगर दो तीन मैच, पाँच मैच तो नहीं करेंगे अपन, लेकिन तीन मैच भी करेंगे तो आपको सही से सही मैच दूंगा। चलिए ठीक है, टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए दोस्तों, थैंक यू.